Why Indians are fat. Indian families में कोई ना कोई ऐसा मेंबर ज़रूर होता है जो एक सर्टेन एज के बाद, मोस्टली वो एज 35 होती है, उसके बाद वो मोटे होने लगते हैं। अब ये जो मोटापा है वो एक सर्टेन जगह से होता है और मोस्टली indians पेट से ही मोटे होते हैं। आप पूरे इंडिया में कहीं भी चले जाओ, आपको ऐसे लोग ज़रूर मिल जाएंगे जिनका पेट निकला होता है। और ऐसा नहीं होता कि बचपन से ही ऐसा होता है, हमारी एक सर्टेन एज आती है जो कि मैंने आपको बताया वो 35 होती है जनरली, जिसके बाद से indian का पेट निकलने लगता है और indians मोटे होने लगते हैं। पर ऐसा क्यों होता है, indians fat क्यों होते हैं? अब indians के fat होने के, के दो मेन रीज़न होते हैं और इस वीडियो में हम उन्हीं के बारे में बात करेंगे। रीज़न नंबर वन होता है evolutionary reason और रीज़न नंबर टू है न्यूट्रिशनल। अब जैसे मैंने आपको बोला evolutionary reason, तो ये आपने बहुत जगह सुन रखा होता है कि ये इसलिए होता है क्योंकि हम ऐसा एवोल्यूशनरी तरीके से हम ऐसे डेवलप हुए हैं, या फिर इसके पीछे का रीज़न एवोल्यूशनरी है। अब अगर सिर्फ ये एक फैक्ट चैनल होता तो मैं आपको सिर्फ इतना बता के छोड़ देता कि इसके पीछे evolutionary reason है। पर सिंस आप इस वीडियो को the logical talk पे देख रहे हैं, जहाँ पे हम साइंस के कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट्स को डिस्कस करते हैं, तो वीडियो के पार्ट वन में मैं आपको ये बताऊंगा कि आखिर ये evolutionary reason होता क्या है या फिर ये evolutionary reason आता कहाँ से है, हमारे indians के अंदर ये evolutionary reason कहाँ से आया, कैसे आया कि हम एक सर्टेन एज के बाद मोटे ही हो जाएंगे। और वीडियो के पार्ट टू में हम बात करेंगे कि न्यूट्रिशनल रीज़न क्या होता है हमारे indians का एक सर्टेन एज के बाद मोटे होने का। तो शुरू करते हैं। 1851 में लंदन में पेपर्ड मॉथ नाम का एक बग रहा करता था। उस बग के बारे में ख़ास बात यह है कि वो बग वाइट कलर का हुआ करता था। 1851 के बाद जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ तो अचानक से ऐसा पाया गया कि पूरे लंदन में वाइट कलर के बग पूरी तरीके से ख़त्म हो चुके हैं और सिर्फ अब ब्लैक कलर के ही पेपर्ड मॉथ पाए जाते हैं। पर ऐसा क्यों हुआ? यहाँ पे जो चीज़ हुई है उसे हम कहते हैं Natural selection. किसी भी एक स्पीसीज़ का एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में सिलेक्शन होना कि अब एक वही पर्टिकुलर स्पीसीज़ रहेगी और उसके जैसे या उसकी पुरानी स्पीसीज़ अब उस एनवायरनमेंट में नहीं रह पाएगी। अब हम इस बात को डिटेल में समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ कि सिर्फ ब्लैक कलर के ही पेपर्ड मॉथ सेलेक्ट हुए या फिर ये Natural selection आखिर होता कैसे है। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के पहले उस एरिया में ब्लैक कलर के और वाइट कलर के दोनों कलर के पेपर्ड मॉथ पाए जाते थे, लेकिन जैसे ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ उस जगह पे सिर्फ ब्लैक कलर के ही पेपर्ड मॉथ पाने जाने लगे और वाइट कलर के जो पेपर्ड मॉथ हुआ करते थे उनकी पूरी स्पीसीज ही ख़त्म हो गई। क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले जो पेड़ हुआ करता था, जिस पेड़ पे वो बग रहा करते थे, वो पेड़ जनरली वाइट कलर का हुआ करता था या ग्रे कलर का हुआ करता था। अब वाइट या ग्रे कलर के प्लांट या फिर ट्री होने के कारण जो वाइट कलर के पेपर्ड मॉथ थे वो कैमोफ्लाज हो जाया करते थे, पर ब्लैक कलर के पेपर्ड मॉथ इतने अच्छे से कैमोफ्लाज नहीं हुआ करते थे। तो जो उनके प्रेडिटर्स थे वो वाइट कलर के पेपर मॉथ को बहुत कम अमाउंट में मारा करते थे।
लेकिन जो ब्लैक कलर के पेपर मॉथ थे उनकी बहुत ज़्यादा मौत हुआ करती थी। अब इसके साथ साथ क्या हुआ कि जैसे ही 1851 में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ तो उस वक्त क्योंकि इंडस्ट्रीज से जो स्मोक निकलता है वो ब्लैक कलर का होता है, तो उस पूरे एरिया में जो स्मोक था उसके कारण सारे के सारे ट्री ब्लैक कलर के हो गए। अब इससे बहुत बड़ा चेंज आ गया। जो वाइट कलर के पेपर मॉथ थे वो किसी भी तरीके से कैमोफ्लाज नहीं हो पा हो पा रहे थे, क्योंकि वाइट कलर के ट्रीज तो वहाँ प्रेजेंट नहीं थे। तो जो ब्लैक कलर के पेपर मॉथ थे वो कैमोफ्लाज हो जाया करते थे। अब इससे क्या हुआ, जो वाइट कलर के पेपर मॉथ थे सिर्फ उन्हीं का हंट होने लगा और ब्लैक कलर के पेपर मॉथ सारे के सारे बच गए। अब इसी के साथ साथ आगे आगे ये हुआ, क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन तो आगे चलता ही गया, जो पेड़ काले हो गए थे धुएं की वजह से वो कभी सफ़ेद नहीं हुए, तो वाइट कलर के जो पेपर्ड मॉथ होते हैं वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गए और सिर्फ ब्लैक कलर के पेपर्ड मॉथ बचे। पेपर मॉथ की स्पीसीज़ तो एक ही थी, पर उस एक ही स्पीसीज़ के अंदर अलग अलग कैरेक्टर्स के ऑर्गेनिज्म रहा करते थे। अब यहाँ पे जो हुआ उसे हम कहते हैं Natural selection, कि इन्वायरमेंट में कोई ऐसी कंडीशन आ गई जिसकी वजह से एक कोई सेलेक्ट हुआ और एक कोई रुक गया उसके डिफरेंट कैरेक्टर्स के कारण। जो सेलेक्ट हुआ वो भी उसी स्पीसीज़ का था, जो रुका वो भी उसी स्पीसीज़ का था, पर जो सेलेक्ट हुआ उसके कैरेक्टर्स उस इन्वायरमेंट के हिसाब से फेवरेबल थे, इसलिए वो इन evolution में आगे बढ़ गया और एक रुक गया और वो उसकी स्पीसीज़ ही ख़त्म हो गई। अब इसका मैं आपको एक और अच्छा एग्जांपल देने की कोशिश करता हूँ, शायद ये आपको इतना फेमिलियर नहीं लगा होगा। मान लीजिए एक ऐसा आइलैंड है जहाँ पे पांच तरीके के बर्ड रहते हैं और उन पांचों तरीके की बर्ड की चोंच अलग अलग है। अब ख़ास बात यह है कि वहाँ पे जो उन बर्ड्स का खाना है वो सिर्फ एक ही तरीके की चोंच से खाया जा सकता है। तो भले उस बर्ड की एक स्पीसीज में पांच कैरेक्टर्स के अलग अलग तरीके के बर्ड रहते हैं, पर उस इन्वायरमेंट में सिर्फ एक तरीके का बर्ड ही सेलेक्ट होगा और 100 से 200 साल बाद वो बर्ड जो सेलेक्ट होगा उसकी स्पीसीज ही अलग हो जाएगी, क्योंकि उसका Natural selection हो गया है और वो आगे बढ़ गया है। और ऐसे ही होता है Natural selection. अब इतना समझाने के बाद अब थोड़ा थोड़ा आप समझ रहे होंगे कि indians के साथ ऐसा क्या हुआ कि उनका Natural selection हो गया उन्हीं लोगों का जो एक सर्टेन एज के बाद मोटे हो जाते हैं। अब इस बात को मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। Indian सब कॉन्टिनेंट में जो भी लोग रहते हैं वो उन लोगों के डिसेंडेंट्स थे जो ऐसे एरा में रहा करते थे जहाँ पे सिर्फ उन्हीं लोगों का Natural selection हुआ करता था जिनकी बॉडी में fat का स्टोरेज हुआ करता था। हम जिसे मोटापा कहते हैं, हम जिसे कहते हैं कि ये मोटा है, उसे हम आसान भाषा में ये कह देते हैं कि वो मोटा है, पर अगर हम उसे साइंटिफिक टर्म्स में डिफाइन करने की कोशिश करें या फिर साइंटिफिक टर्म्स में हम उसे डिकोड करने की कोशिश करें तो मोटापा का मतलब होता है fat का जमा होना। अब ऐसा क्यों हुआ कि indians में वो सिलेक्ट हुए जिनके अंदर fat का स्टोरेज हुआ करता था? अब इंडिया में एक समय पे ऐसी सिचुएशन रही होगी जहाँ पे फूड की इतनी अवेलेबिलिटी नहीं रहा होगी, लोगों को इतनी आसानी से फूड डेली नहीं मिलता रहा होगा, तो सिर्फ वही लोग सेलेक्ट हुआ करते थे जिनकी बॉडी में फूड स्टोर हो जाया करता था fat बन के। तो धीरे धीरे इंडिया में सिर्फ ऐसे लोग सेलेक्ट होने लगे जिनकी बॉडी में नेचुरली ऐसा होता था ह्यूमंस की स्पीसीज में कि fat अलग से ही स्टोर हो जाता था जो भी हम खाना खाया करते थे। तो धीरे धीरे during the course of evolution ऐसा हुआ कि indian सब कॉन्टिनेंट में सिर्फ ऐसे ही लोगों की पॉपुलेशन हो गई जिनकी बॉडी में नेचुरली fat का स्टोरेज होता है। इस वीडियो का टाइटल है evolution part one, why Indians are fat. Evolution series का पार्ट वन है ये, और evolution में सिर्फ Natural selection नहीं होता। Natural selection और ब्रांचिंग डिसेंट तो बहुत सिंपल से कॉन्सेप्ट होते हैं evolution के। evolution में ऐसा बहुत कुछ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, पर उस सीरीज़ को बताने के लिए मुझे आपका सपोर्ट चाहिए। तो इस वीडियो को शेयर करें, इसमें कमेंट करें, जिससे इस वीडियो की एंगेजमेंट बढ़े और लोग इसे देख पाएँ, जिससे मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिले कि हाँ मैं इस evolution की सीरीज़ को कंटिन्यू कर सकता हूँ। और आगे evolution के ऊपर ऐसी वीडियोस आने वाली हैं जो आपने सोची नहीं होंगी, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो evolution के ऊपर बन सकती हैं। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये evolutionary reason काम कैसे करता है। तो धीरे धीरे इंडिया में सिर्फ वही लोग रहने लगे जिनके जीन के अंदर, जिनके डीएनए के अंदर ये लिखा गया है कि हमारे अंदर जो भी फूड आएगा उसका एक हिस्सा तो हमें अपनी बॉडी की एनर्जी को, हमारी बॉडी को चलाने में लगाना है, और उसका एक हिस्सा हमें अपनी बॉडी के अंदर fat को स्टोर करने के लिए लगाना है। कुछ हार्मोन्स बनते हैं जो कि खाने के एक हिस्से को तो पचाने में हमारी बॉडी के यूज़ में ले जाते हैं और एक हिस्से को हमारी बॉडी में स्टोर कर देते हैं fat के लिए। और ऐसा सिर्फ indian लोगों के साथ ही होता है क्योंकि हमारे डीएनए में, हमारे जीन में ऐसी इन्फॉर्मेशन लिखी गई है। हो सकता है मैं एक वीडियो आगे चल के ऐसी बनाऊँ कि हमारे डीएनए में जो इन्फॉर्मेशन लिखी होती है उसका हम यूज़ कैसे करते हैं। अगर आपको उसे देखना है तो नीचे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि indians के साथ ही ऐसा क्यों हुआ, बाहर ऐसा क्यों नहीं हुआ। इंडिया के अंदर जो फूड हुआ करता था वो फूड ऐसा हुआ करता था कि उसमें जो न्यूट्रिशनल वैल्यू हुआ करती थी वो इतनी नहीं हुआ करती थी कि जिससे हम अपनी बॉडी को काफ़ी लंबे समय तक चला पाएँ। उसी के साथ साथ वो फूड ऐसा भी नहीं हुआ करता था जिससे वो हमें रोज़ अवेलेबल रहा करे। तो जो मैंने आपको बताया कि ऐसे लोग सेलेक्ट होने लगे जिनकी बॉडी में नेचुरली fat बना करता था, वो इसीलिए बना करता था क्योंकि हमें उस वक्त उस टाइप का फूड मिला करता था और उस टाइप जो फूड की अवेलेबिलिटी थी वो इसी तरीके की हुआ करती थी। इंडिया में जो कॉमन खाना खाया जाता है डेली घरों के अंदर, उस खाने में कार्बोहाइड्रेट का लेवल बहुत ज़्यादा होता है प्रोटीन के लेवल से। अब इससे होता क्या है कि हमारी बॉडी में जितना प्रोटीन जाता है और जितना कार्बोहाइड्रेट जाता है उसका लेवल बहुत डिफरेंस होता है। तो इससे होता क्या है कि हमारी बॉडी में carbohydrate का जितना यूज़ होना चाहिए उतना यूज़ हो जाता है और जो बचा कुचा कार्बोहाइड्रेट होता है बॉडी उस कार्बोहाइड्रेट को fat में कन्वर्ट करके हमारे ग्रेटर ओमेंटम जो हमारे पेट के ऊपर होता है उसमें स्टोर करने लगता है धीरे धीरे। अगर indians अपनी फूड हैबिट चेंज कर दें, ऐसा खाना खाने लगे जिसमें प्रोटीन का अमाउंट ज़्यादा हो और कार्बोहाइड्रेट उतना ही हो जितना हमारी बॉडी में यूज़ होता है, तो हो सकता है कि धीरे धीरे हमारी बॉडी में जो ये fat एक्यूमुलेट होता है मेनली हमारे पेट में, वो ना हो और indians fat ना हो। लेकिन जब तक हमारी फूड हैबिट ऐसी रहेगी कि हम ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट खाएंगे और प्रोटीन इतना ज़्यादा नहीं खाएंगे, तो indians ऐसे ही रहेंगे। एक सर्टेन एज के बाद हमारा पेट भी निकलेगा ही निकलेगा, क्योंकि हम ऐसे सेलेक्ट हुए हैं, हमारे जीन्स में ऐसा लिखा गया है और ये चीज़ शायद आगे चल के नहीं बदलेगी। ऑफ कोर्स इसमें इम्प्रूवमेंट हो सकते हैं, लोग इतने ज़्यादा मोटे नहीं होंगे आगे चल के, क्योंकि हमारी फूड हैबिट भी धीरे धीरे चेंज होगी। लेकिन ऐसा कह दिया जाए कि बिल्कुल indians मोटे नहीं होंगे तो ऐसा नहीं होगा। जिस तरीके से हमारा evolution हुआ है वो चेंज नहीं हो सकता। evolution बैकवर्ड्स नहीं होता, evolution हमारा फॉरवर्ड होता है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। इस चैनल की दूसरी वीडियोस को देखने के लिए आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।